नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairs cloud में। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं रूस के पांच ऐसे महाविनाशक हथियारों के बारे में बात करूंगा जिनका नाम सुनकर दुनिया कांप उठती है। जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि UKRAINE को लेकर दुनिया की दो महाशक्तियां रूस और AMERICA के बीच तनाव चरम पर पहुंचता हुआ दिखाई दे रहा है और रूस UKRAINE को नाटो में जाने से रोकने के लिए पूरी ताकत से जुट गया है। उधर AMERICA ने भी ये ऐलान किया है कि रूस अगर हमला करता है तो वह UKRAINE की मदद करेगा और रूस बनाम AMERICA से दुनिया में तीसरे विश्व युद्ध का खतरा पैदा हो गया है। वहीं रूस दुनिया की सबसे बड़ी परमाणु ताकत है और उसके पास 6000 से भी ज्यादा परमाणु बम उपलब्ध हैं। तो आइए जानते हैं रूस के सबसे खतरनाक हथियारों के बारे में। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों, बिना आपका समय बर्बाद किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, पहले नंबर पर है दुनिया का सबसे शक्तिशाली परमाणु बम और रूस के पास दुनिया का सबसे शक्तिशाली परमाणु बम है और इस परमाणु बम का नाम है जाबाम्बा। और शीत युद्ध के जमाने में रूस ने इस सबसे शक्तिशाली परमाणु बम का परीक्षण किया था और यह परमाणु बम AMERICA के जापानी शहर हिरोशिमा पर गिराए गए परमाणु बम से 3333 गुना ज्यादा शक्तिशाली है और एक झटके में किसी भी महानगर को राख के ढेर में बदल सकता है। वहीं दूसरे नंबर पर है रूस की किंजल हाइपरसोनिक मिसाइल और UKRAINE को लेकर रूस ने नाटो देशों को सबक सिखाने के लिए अपनी हाइपरसोनिक मिसाइल किंजल को तैनात कर दिया है और इन मिसाइलों को रूस ने अपने मिग 31 के लड़ाकू विमानों में लगाया है और रूस ने इन विमानों की तैनाती अपने कलिनिनग्राड शहर में की है जो बाल्टिक सागर के पास स्थित है और पोलैंड तथा लिथुआनिया की सीमा से सटा हुआ है। और रूस की ये किंजल हाइपरसोनिक मिसाइल आवाज से 10 गुना ज्यादा स्पीड से उड़ान भरने में सक्षम है और परमाणु बम गिराने की ताकत भी रखती हैं ये मिसाइलें। वहीं रूसी हाइपरसोनिक मिसाइलों का तोड़ अभी AMERICA समेत किसी भी नाटो देशों के पास भी नहीं है। वहीं तीसरे नंबर का हथियार है परमाणु बम दागने वाली रूसी तोप और रूस ने UKRAINE और नाटो देशों से निपटने के लिए अपनी महाविनाशक तोप को टू एस सेवन पायोन को तैनात कर दिया है और परमाणु बम दागने में सक्षम यह रूसी तोप UKRAINE के दूसरे सबसे बड़े शहर खार्किव के पास स्थित वेसेला लोपान पहुंच गई है और रूस की यह शक्तिशाली तोप करीब 37 किलोमीटर तक परमाणु बम से भरे गोले दाग सकती है और इस तोप को सोवियत एटॉमिक तोप के नाम से भी जाना जाता है और पुतिन की यह तोप दुनिया में अब तक बनी सबसे विनाशक तोपों में से एक है और यह तोप 203 एमएम के परमाणु बम से भरे गोले दाग सकती है जिससे एक व्यापक इलाका पल भर में तबाह हो सकता है। वहीं अब चौथे नंबर हथियार की बात करूं तो वो है रूस की परमाणु पनडुब्बी और रूस की महाविनाशक परमाणु पनडुब्बी बेलगोरोड भी बनकर तैयार हो गई है। और यह पनडुब्बी अपने रेडियो एक्टिव सुनामी पैदा करने वाले पोसाइडन टारपीडो की मदद से किसी भी शहर को एक झटके में तबाह कर सकती है। और करीब 604 फुट लंबी यह रूसी पनडुब्बी दुनिया में सबसे बड़ी पनडुब्बी है। और यह पनडुब्बी इतनी बड़ी है कि इसके अंदर एक छोटी सबमरीन और अत्याधुनिक ड्रोन विमान को भी छिपाया जा सकता है। और इस पनडुब्बी का कुल वजन 14,700 टन है और इस पनडुब्बी को जंग का नक्शा बदलने वाली पनडुब्बी भी कहा जाता है। वहीं पांचवें नंबर पर है t14 armata tank. और रूस के पास दुनिया का सबसे खतरनाक t14 armata tank है और ये अरमाता टैंक अब बिना क्रू मेंबर्स के भी अपने निशाने पर गोला दागने में सक्षम है। और ये t14 armata tank को रिमोट कंट्रोल के जरिए भी चलाया जा सकता है। और रूस ने इस टैंक को भारत को भी ऑफर किया है। वहीं ये t14 armata tank रूसी सेना का मुख्य युद्धक टैंक है और 80 किलोमीटर प्रति घंटे की टॉप स्पीड से चलने वाले इस टैंक का वजन करीब 55 टन है। और यह टैंक 125 mm के स्मूथ बोर कैनन से लैस है, जो 10 से 12 राउंड प्रति मिनट के दर से गोले भी दागने में सक्षम है। और इस टैंक से एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल को भी फायर किया जा सकता है, जो दुश्मन के लो फ्लाइंग ऑब्जेक्ट जैसे हेलीकॉप्टर या छोटे ड्रोन को भी मारकर गिराने में सक्षम है। ये पांचों हथियार दुनिया के सबसे खतरनाक हथियार हैं। UKRAINE तो क्या AMERICA भी इन हथियारों से खौफ खाता है। अब आप लोगों का क्या कहना है रूस के इन महाविनाशक हथियारों के बारे में? कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को जरूर दबाएं ताकि कोई भी वीडियो छूटे नहीं, सभी वीडियोज आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।